हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। NAVDEEP SIR की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो अपने जो चल रहा था फिजिक्स का chapter number 5 ENGLISH MEDIUM के स्टूडेंट्स के लिए आज पार्ट नंबर 20 लेकर आया हूँ मैं। और इसमें जो अपने क्वेश्चन discuss करेंगे वो बुक के क्वेश्चन का पार्ट सेकंड है। एक पार्ट मैं इसका पहले करवा चुका हूँ और इसमें जो जो क्वेश्चन अपने discuss करेंगे एमसीक्यू वेरी शॉर्ट और शॉर्ट, इनके नंबर्स दे दिए मैंने, ये वाले क्वेश्चन अपने discuss करेंगे, ठीक है ना। तो ENGLISH MEDIUM वाले स्टूडेंट से मुझे एक शिकायत है और काफ़ी बड़ी शिकायत है कि आप लोग वीडियो देख नहीं रहे हो, ठीक है ना। तो प्लीज़ ऐसा मत करो, जो मैं मेहनत कर रहा हूँ प्लीज़ उसको देखो ज़रूर आप। और ENGLISH MEDIUM वालों के लिए मुझे अलग से देखो मेहनत करनी पड़ रही है। हिंदी MEDIUM वाले तो क्या है कि जितने व्यू आपके क्या है 3 दिन में होते हैं, हिंदी MEDIUM वालों के एक दिन में हो जाते हैं। अब उसका मुझे पता नहीं भी ENGLISH MEDIUM वाले स्टूडेंट कम है और, लेकिन जो मेरी पहली स्टार्टिंग वाली वीडियो है उसमें ENGLISH MEDIUM में व्यू ज़्यादा है, ठीक है ना। तो प्लीज़ रिस्पॉन्स ज़रूर दो, ऐसे मत करो आप ENGLISH MEDIUM के स्टूडेंट्स। आपके लिए देखो अलग से वीडियो बना के और मैं आपको दे रहा हूँ, तो मुझे उम्मीद आप ज़रूर गौर करोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो पहले अपने स्टार्ट करने जा रही हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी एमसीक्यू, जो ऑप्शन वाले क्वेश्चंस होते हैं। तो उसमें जो जो क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं वो उसको छोड़ के बाकी सारे अपने इसमें discuss करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2 है, इसमें इसमें क्या दिया हुआ है आपको एक चीज़ क्वेश्चन करने से पहले मैं बता दूं कि जो आपकी बुक में क्वेश्चन दिए हुए हैं ये वाकई कंपटीशन लेवल के क्वेश्चंस हैं। आपको ऐसे लगता होगा कि सर जो बुक के पीछे क्वेश्चन दिए हुए हैं उस क्वेश्चन में क्या है कि बिल्कुल भी हमें ऐसा नहीं लगता कि कोई यानी कि जो चैप्टर पढ़ा है उसको पढ़ के ऐसा नहीं लगता कि ये चैप्टर के अंदर से आए हैं, अलग से ही लगते हैं। ज़्यादातर बच्चों की यही रहती है, ठीक है, प्रॉब्लम। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो आपकी बुक के क्वेश्चन है वो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और कंपटीशन के लिए आज से बढ़िया वो, ठीक है ना। और बोर्ड के लिए आज से तो चलो फिर है ही, जो तो जब बुक में दिए हुए हैं तो बोर्ड के लिए आज से तो होंगे ही। तो <clears throat> क्या है, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर सेकंड है, two similar wires of same size and resistivity rho one and rho two are connected in series, equivalent resistivity of the combination will be. अब क्या कहा हुआ है कि दो सेम साइज की वायर्स हैं, ठीक है, सिमिलर वायर्स हैं, मतलब एक सिमिलर का मतलब एक ही मेटल से बनी हुई। अगर एक वायर आयरन की है दूसरी की भी आयरन की है, अगर एक वायर कॉपर की है दूसरी वायर भी किसकी है, कॉपर की है। तो एक यानी कि दोनों सेम मटेरियल से बनी हुई है, रजिस्टिविटी रो वन और रो टू है, तो इक्विवेलेंट रजिस्टिविटी, इक्विवेलेंट रजिस्टिविटी कितनी होगी, सॉरी टू सिमिलर मतलब एक जैसी है, मटेरियल नहीं लिखा हुआ है इसमें, वो सॉरी मैं गलत कह गया, मटेरियल सेम उसमें लिखा होगा कि दोनों सेम ही मटेरियल से बनी है। तो रो वन और रो टू इनकी रजिस्टिविटी है, तो आपको इक्विवेलेंट निकालनी है इनकी। अब इक्विवेलेंट रजिस्टिविटी तो किसी भी टॉपिक में नहीं था, ठीक है, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी निकालें कैसे, ये समस्या होगी अब। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी अपने को पता है कि अपने क्या निकाला था, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला था, और रेजिस्टेंस से रेजिस्टिविटी रिलेटेड होती है। ठीक है, तो वही चीज़ है कि we know that resistivity is rho is equal to R A upon L, यानी आर ए अपॉन एल क्या होती है, रेजिस्टिविटी है इसकी। तो अपने आर ए अपॉन एल इसकी रेजिस्टिविटी। अब so it is clear that the change in resistance and resistivity will be in same manner, यानी कि जो रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी में चेंज होगा ये कहता कि वो क्या होगा, सेम सेम मैनर में होगा। ठीक है भाई, रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस है। अब इस फॉर्मूले से देखो आप कि रो और आर, अगर मैं आर में आर को डबल कर देता हूं तो रो भी क्या हो जाएगा, एक हिसाब से डबल हो जाएगा, मतलब एक दूसरे के प्रोपोर्शनल है, जैसे आर चेंज हो रहा है वैसे ही रो चेंज हो रहा है। तो इसका मतलब ये है बच्चों कि जो आर के लिए फॉर्मूला लगाते हैं अपने वो ही रो के लिए लगा सकते हैं। तो अब दोनों का आपने कंबाइन किया है तो वही चीज़ है कि it is clear that change in resistance and resistivity will be in same manner, तो equivalent resistivity rho one plus rho two हो जाएगी। अब ऊपर लिखा भी हुआ है इन्होंने कि कनेक्टेड इन सीरीज है, तो जैसे सीरीज कॉम्बिनेशन में रेजिस्टेंस चेंज होता है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अपने निकालते हैं, वैसे ही क्या हो जाएगा इसमें इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी निकाल देंगे rho one plus rho two. अब ये टॉपिक अपने बुक से डायरेक्ट रिलेटेड नहीं है, बुक में ऐसा डायरेक्ट नहीं दिया हुआ, लेकिन अपने को खुद को सोच के करना पड़ेगा ऐसा क्वेश्चन। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी डायरेक्ट नहीं है। क्या कि a conducting resistance is connected to a battery battery the temperature of the conductor decreases due to cooling. अब अपने देखो क्या है, एक कंडक्टिंग रेजिस्टेंस दिया हुआ है और वो रेजिस्टेंस क्या है, एक बैटरी से कनेक्टेड है, और उस रेजिस्टेंस का अपने क्या कर देते हैं, टेम्परेचर डिक्रीज कर देते हैं, और किससे, उसको ठंडा करके। ठीक है, अभी बैटरी से एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है ऐसे करके, और इस बैटरी से जब ये कनेक्टेड है तो अब इस रेजिस्टेंस को अपने क्या कर देते हैं, ठंडा करना स्टार्ट कर देते हैं, कूल करना मतलब बर्फ में रख देते हैं। तो अब ये कह रहा है कि the current flowing through the resistance will be, अब जो यहाँ से करंट जा रहा होगा बैटरी से उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा ये कहता हूँ। ठीक है, अभी ये करंट रेजिस्टेंस से जाएगा, तो अब आपको पता है करंट और रेजिस्टेंस में रिलेशन अपने को बताता है ओम्स लॉ। तो सबसे पहले अपने को क्या करना पड़ेगा, रेजिस्टेंस देखना पड़ेगा, रेजिस्टेंस देखना पड़ेगा, फिर ही अपने कह सकते हैं कि करंट में क्या चेंज आएगा, क्योंकि ओम्स लॉ के according V is equal to I R, या आई की वैल्यू निकालूं तो वी अपॉन आर, मतलब कि अपने को रेजिस्टेंस में पता लग जाए ना। अब वोल्टेज तो कांस्टेंट ही है, अब अगर मान लो पाँच वोल्ट की बैटरी लगा रखी है उसकी वोल्टेज पाँच वोल्ट ही होगी। अब आर की वैल्यू में टेम्परेचर के साथ क्या चेंज होता है उसी से ये डिसाइड होगा कि करंट पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। ठीक है, तो वही चीज़ है कि because the resistance of conductor will increase with increase in temperature and will decrease with decrease in temperature, यानी कि कोई भी कंडक्टर है उसका जो रेजिस्टेंस होता है वो टेम्परेचर में इंक्रीज के साथ इंक्रीज होता है और डिक्रीज के साथ डिक्रीज। ये आप चैप्टर में पढ़ चुके हो ये वाली चीज़, जब मैंने टेम्परेचर कोफिशिएंट करवाया था या effect of temperature on resistance वो वाला टॉपिक करवाया था।
तो क्या होगा कि अब अपने उसको क्या कर रहे हैं, ठंडा कर रहे हैं, कूलिंग दे रहे हैं उसको। तो कूलिंग दे रहे हैं मतलब अपना जो रेजिस्टेंस है वो ठंडा हो रहा है, मतलब उसका रेजिस्टेंस डिक्रीज होगा, क्योंकि टेम्परेचर डिक्रीज कर रहे हो आप, तो डिक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस देखो अपॉन में है, तो जब नीचे वाली टर्म डिक्रीज हो रही है तो करंट क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो मतलब आप क्या कह सकते हो कि क्या हो जाएगा, करंट इंक्रीज हो जाएगा। So by decreasing the resistance value of current will increase, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। समझ आया? डायरेक्ट नहीं है, डायरेक्ट करंट पर इफेक्ट नहीं है, लेकिन रेजिस्टेंस पर तो है इफेक्ट। तो इसी तरह से रिलेट करके चीज़ें आपको क्या करना पड़ता है, आंसर निकालना पड़ता है। अब फोर्थ क्वेश्चन पर आ जाओ, क्या दिया हुआ है इसमें, ये क्वेश्चन आप खुद भी कर सकते हो। और एक चीज़ मैं आपको और कहूँ कि जब भी आपको ये वीडियो मिलती है कि सर ये आपने वीडियो जो मैं डालता हूँ अपनी तरफ से, तो इसमें आपको ऐसा नहीं होना चाहिए भी हाँ सर ने डाल दिए सारे क्वेश्चन तो हम यहाँ से क्वेश्चन उतार लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं, हमारा स्कूल का काम कंप्लीट, बेस्ट डन, ठीक है। ऐसी बिल्कुल भी कोई बात आप मन में मत रखना। देखो इसमें आपका ही लॉस है बच्चों। अगर देखो आप, मैं तो आपको ये सजेशन देना चाहूँगा कि जब आप वीडियो देखना स्टार्ट करते हो, स्टार्टिंग में क्वेश्चन के नंबर लिखे होते हैं, ठीक है भाई, ये ये वाले क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने डिस्कस किए हैं, वो क्वेश्चन आप खुद करके देखो, खुद करके आपको पता लगेगा कि मुझे प्रॉब्लम कहाँ आती है। फिर वीडियो देख लो, वीडियो में आपको सारा कुछ पता लग जाएगा और जो छोट थोड़ी बहुत मिस्टेक्स आपकी रही होंगी वो दूर हो जाएंगी, ठीक है। तो मतलब क्वेश्चन आप पहले करके देखा करो। समझ आई बात कि ये cell of E M F two point one volt gives a current of point two ampere, यानी एक सेल है जिसकी ई एम एफ पॉइंट दो टू पॉइंट वन वोल्ट है और वो करंट दे रहा है पॉइंट टू एम्पियर का। The current passes through the ten ohm resistance, जो करंट है वो किससे पास होता है, टेन ओम के रेजिस्टेंस से पास होता है, ठीक है। तो internal resistance of the cell will be, जो सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस है वो पूछा आपसे। अब आपको क्या दे दिया, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ और बताऊं, न्यूमेरिकल को जब भी सॉल्व करते हो जो चीज़ें आपको गिवन है ना वो लिखते तो हो, चलो आप, आप लिख दोगे ई एम एफ, लेकिन उसका सिंबल भी लिखा करो साथ में भाई, उसका जो सिंबल है वो क्या होता है, सिंबल से आपको फॉर्मूला पता लग जाएगा भी आपको फॉर्मूला कौन सा लगाना है, किससे आंसर आएगा। अब इसका देखो ई होता है, ठीक है, ई सिंबल होता है, करंट का होता है आई, और जो the current passes through a ten ohm resistance, अब ये रेजिस्टेंस दिया हुआ है आपको एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, क्योंकि इंटरनल में तो लिख ही देता अभी वो क्या है साथ में कनेक्ट है, इंटरनल रेजिस्टेंस आपको निकालना है स्मॉल आर। तो अब देखो आपकी इन चारों में कौन सा फॉर्मूला रिलेशन बताता है अपने को, तो वो फॉर्मूला आपका क्या है आपने पढ़ रखा है। जब सेल से अपने करंट फ्लो होता है तो जो आपका क्या है इसमें <clears throat> जो, जो लिखते हो आप टर्मिनल वोल्टेज और ई एम एफ में relation V is equal to E minus I small R, और वी की वैल्यू आप लिखते हो आई कैपिटल आर, तो वही चीज़ वो फॉर्मूला आप यहाँ पे लगा दो, देखो क्या आएगा।
कि E M F of cell आपको गिवन है, ये वाला है, E is equal to two point one volt, current I है आपको ये गिवन है और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस टेन ओम, ये तो गिवन चीज़ें होंगी। अब आपको एक चीज़ पता है कि जो पोटेंशियल डिफरेंस जो अपने एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लेते हैं उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, पोटेंशियल डिफरेंस आता है, वो क्या होता है, जो आपके सेल की टर्मिनल वोल्टेज है उसके सेम होता है। मैंने आपको न्यूमेरिकल में भी आ, आपको बताऊंगा आगे, जो न्यूमेरिकल आगे भी आएंगे उसमें भी ये काम आएगा, तो आपको याद रखनी है ये चीज़। और मैंने आपको टर्मिनल वोल्टेज वाले में भी बताया था, ठीक है ना, कि जो क्या होता है कि कोई भी रेजिस्टेंस उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस आता है, मतलब V is equal to I R जो आता है एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के, वो टर्मिनल वोल्टेज ही होती है एक्चुअल में, ठीक है। तो terminal voltage V is equal to I R हो जाएगी, V की वैल्यू आ गई। अब I की वैल्यू पता है, R की वैल्यू पता है, तो टू वोल्ट यहाँ पे टर्मिनल वोल्टेज होगी। अब आप क्या करो, इक्वेशन लगाओ, कौन सी इक्वेशन लगानी है आपको, टर्मिनल वोल्टेज और ईएमएफ में रिलेशन वाली, V is equal to E minus I R. अब आर फाइंड करना आपको, तो क्या करना होगा, इस I R को तो इधर ले आओ, V को यहाँ पे ले जाओ, तो ये हो जाएगा E माइनस we, ठीक है। और I R में से क्या है, आपको आर की वैल्यू निकालनी है, तो आई क्या आ जाएगा, अपॉन में आ जाएगा, तो अपॉन में आ गया ई माइनस वी अपॉन में आई आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा, तो ये two point one minus two upon में पॉइंट टू आ गया, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, point one upon point two, यानी पॉइंट को हटाएंगे तो ये वन अपॉन टू मतलब पॉइंट फाइव एम, फाइव ओम यहाँ पे क्या आ जाएगा, इंटरनल रेजिस्टेंस आ जाएगा। समझ आई बात आपके? बिल्कुल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन आप डायरेक्टली कर सकते हो। एक चीज़ और मैं आपको कहना चाहूँगा, आप कहोगे कि सर शिकायतें कर रहे हैं, लेकिन जो जो अगर मान लो मेरे डांटने से आप या मेरे कहने से आप अगर अपने आप में सुधार कर लेते हो तो मुझे उससे खुशी है कि किसी ना किसी बच्चे का तो जीवन में सुधार आया है, ठीक है। मेरी वजह से किसी ना किसी बच्चे ने तो स्टडी अपनी स्टार्ट की है या कुछ किया है, उसको बातें दिल पर लगी हैं तो। और जो बच्चे गुस्सा मना जाते हैं वो गुस्सा और तो निकाल नहीं पाते, वीडियो डिसलाइक कर देते हैं, ठीक है ना। तो गुस्सा नहीं करना आपको, जो टीचर होता है आपको आपकी सही लाइफ में आपको गाइडेंस देता है कि आपको लाइफ में किस डायरेक्शन में जाना, अगर आप गलत डायरेक्शन में उसको सही डायरेक्शन में मोड़ दें। तो देखो गलत डायरेक्शन में कई स्टूडेंट ऐसे हैं कि जो मैंने गौर किया है, हिंदी मीडियम वालों को बोला था मैंने और आपको भी बोल रहा हूँ, दोनों को सेम, कि जो न्यूमेरिकल वाली वीडियोज़ है उसमें मैंने देखा है कि बच्चे सीरियस नहीं लेते इनको, ठीक है, न्यूमेरिकल वाली वीडियोज़ को। तो बच्चों न्यूमेरिकल अगर नहीं करोगे तो मुझे आप बताओ न्यूमेरिकल से भाग के जाओगे कहाँ? आपका छप्पन नंबर का पेपर है उसमें चौदह नंबर के न्यूमेरिकल आते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ट्वेंटी फाइव नहीं तो ट्वेंटी परसेंट तो आएंगी, दस नंबर के तो आएंगी, तो दस नंबर बहुत होते हैं, कम नहीं होते हैं दस नंबर। दूसरी चीज़, कि आपका जो अगर आप नीट या आईआईटी की तैयारी करोगे आगे जाके तो उसमें तो है ही न्यूमेरिकल सारे, तो वहाँ थोड़ा भाग पाओगे। तीसरी, अगर आप बीएससी बीएड करते हो तो बीएससी में भी न्यूमेरिकल तो काम करना ही पड़ेगा, न्यूमेरिकल तो करने ही पड़ेंगे आपको। कल को बीएससी बीएड करके पढ़ाने जाओगे, यही न्यूमेरिकल दोबारा करने पड़ेंगे। तो दोबारा करने के बजाय अभी इनको तैयार कर लो, वहाँ दोबारा तब ना करना पड़े, तब आपको वैसे एक क्या है अपनी यानी नज़र मारनी होगी कॉपी पर और आपके न्यूमेरिकल तैयार, ठीक है। तो अब की की हुई मेहनत आपके आगे लाइफ में काम आएगी आएगी, चाहे किसी प्रकार से आ जाए, समझ है ना। तो देखो क्या है कि electric power is transmitted through one city to another city through copper wire. की इलेक्ट्रिक पावर है वो एक सिटी से लेकर दूसरी सिटी तक कॉपर वायर से ट्रांसफर कर रही हैं, और ये क्या है, एक सिटी से दूसरी सिटी 150 किलोमीटर, 150 किलोमीटर दूर है एक दूसरे से, ठीक है ना। The voltage drop per kilometre is 8 volt and the resistance per kilometre is 0.5 ohm, then the power consumption in the transmission will be. अब आपकी बुक में यहाँ पावर लॉस लिखा हुआ है तो वो लॉस नहीं है, कंजप्शन है, उसको सही कर लेना। जो आपकी बुक में मिस्टेक्स हैं वो मैं आपको सही करवाता रहता हूँ। जहाँ भी आपको लगे कि सर, सर वाला और बुक वाला मैच नहीं हो रहा तो सर वाला सही मानना आपको, क्योंकि आपकी बुक में गलतियाँ बहुत दी हुई हैं। जो राजस्थान बोर्ड की पीडीएफ बुक है ना, बहुत गलतियाँ उसमें। एडवाइज़र में तो होती हैं, एडवाइज़र तो मैंने पिछली बार भी पढ़ाया था, बहुत गलतियाँ उसमें भी निकाली थी, लेकिन इस बार राजस्थान बोर्ड से मैं कर रहा हूँ खुद भी, यानी कि देख रहा हूँ, उसमें भी बहुत गलतियाँ हैं। तो जो जो गलती होती है वहाँ से ही कर लिया करो आप, ठीक है ना, क्योंकि जो पेपर जो तैयार होगा आपका वो इसी बुक से होगा, ठीक है, इसी बुक से होगा। तो आपको क्या है, वो हिंदी मीडियम वाली बुक भी साथ रखते हैं, हिंदी मीडियम वाली पुरानी बुक छपी हुई है उसको वो ज़्यादा सही मानते हैं। हालाँकि इंग्लिश का क्वेश्चन इंग्लिश का सही हो जाता है, लेकिन क्या है कि हिंदी मीडियम वाली बुक आपकी पुरानी छपी हुई है उसको ज़्यादा ऑथेंटिक मानते हैं बोर्ड वाले। तो अब देखो आपको ये वाला क्वेश्चन भी आपने नहीं किया हुआ इस टाइप का, आपको क्या दे रखा है कि दो सिटीज़ के बिटवीन डिस्टेंस 150 किलोमीटर है, दोनों क्या है कि जो पोटेंशियल ड्रॉप है, पोटेंशियल ड्रॉप क्या होता है, पोटेंशियल ड्रॉप वोल्टेज ही होती है, ठीक है ना। जो लाइंस पर या जिन वायर्स के थ्रू आपकी क्या आता है, करंट आता है, आपके घरों में इलेक्ट्रिसिटी आती है, उस पर जो वोल्टेज है उसको अपने पोटेंशियल ड्रॉप बोल देते हैं। मतलब पोटेंशियल ड्रॉप हो गया, उस वायर पे बिछ गया वो, ठीक है ना, ऐसे कह सकते हो आप। तो पोटेंशियल ड्रॉप वन किलोमीटर यानी एक किलोमीटर पर कितना यानी कि वोल्टेज आई है, कितना पोटेंशियल ड्रॉप हुआ है, वो एट वोल्ट है। अब अपने को तो डेढ़ सौ किलोमीटर के लिए निकालना है, तो क्या हो जाएगा, डेढ़ सौ इंटू आठ यानी बारह सौ वोल्ट, टोटल वोल्टेज पता लग गई अपने को। अब आपको क्या कहा हुआ है कि रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, एक किलोमीटर का रेजिस्टेंस वायर का पॉइंट फाइव है, तो वो डेढ़ सौ का कितना कितना हो जाएगा, पॉइंट फाइव मतलब आधा ओम, ठीक है। तो 150 का कितना हो जाएगा, 75 ओम हो जाएगा। अब आपको पावर कंजप्शन पूछी हुई, मतलब पावर कितनी यूज हो रही है, तो पावर पी की वैल्यू क्या होती है, अब आपको पता है वी और आर आपके पास है, वोल्टेज और रेजिस्टेंस आपने क्या कर लिए, फाइंड कर लिए। तो वी और आर की फॉर्म में पावर का formula P is equal to V square upon R. तो 1200 गुना बारह सौ बटा पिचहत्तर। अब इसको क्या करो, 25 से कैंसिल कर दो, 25 तिया पिचहत्तर और 25 चौका सौ और 25 अठा दो सौ। अब 3 को इस 48 से 48 से कैंसिल कर दो, 16 आ जाएगा। 16 को 1200 से मल्टीप्लाई करो, 19200 वॉट आ जाएगा। या इसको किलो वॉट में चेंज करेंगे तो 1000 से डिवाइड कर देंगे, तो ये क्या आ जाएगा, 19.2 किलो वॉट इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा बच्चों। समझ आई बात, कोई मुश्किल तो नहीं है क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा इतने मुश्किल नहीं है। अब देखो कि नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन आपके पास कि there are 5 resistances each of R ohm, 5 resistance हैं, हर एक उसमें से आर ओम का है। First three resistances are connected in parallel, पहले 3 जो रेजिस्टेंस है वो पैरेलल में कनेक्ट है। After that remaining 2 are connected in series, इसके बाद जो 2 बच गए वो सीरीज में कनेक्टेड हैं। Then the equivalent resistance of the combination will be, जो इस जो, अ, कॉम्बिनेशन है इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा ये आपको निकालना है। तो अब सबसे पहले आपको इस क्वेश्चन में डायग्राम बनाना पड़ेगा। उसने कहा पहले 3 रेजिस्टेंस को आप क्या करो, पैरेलल में कॉम्बिनेशन करो, फिर उसके बाद 2 रेजिस्टेंस को सीरीज में। तो जो इसका, अ, क्या है, अ, डायग्राम है वो इस तरीके से बनेगा। देखो पहले 3 रेजिस्टेंस मैंने इस पैरेलल में और बाद में 2 किस में कर दिए, सीरीज में। तो आपको इन 2 पॉइंट के बिटवीन क्या निकालना है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। समझ आई? तो अब देखो आप इस, इसको डायरेक्ट आप डायग्राम से कर सकते हो क्वेश्चन को। इन तीनों का इक्विवेलेंट निकाल लो, क्या आ जाएगा, आर अपॉन थ्री आ जाएगा। मैंने कहा था 3 इक्वल रेजिस्टेंस अगर आपके क्या लगे हों, पैरेलल में लगे हों, तो क्या हो जाता है, अपॉन में आ जाता है, आर अपॉन एन होता है ना इक्वल का, तो आर अपॉन थ्री। और ये क्या हो जाएंगे, 2 सीरीज में है तो टू आर हो जाएगा। तो वही डायग्राम मैंने यहाँ पे इक्विवेलेंट का बना रखा है, आर बाई थ्री, थ्री और टू आर. अब मुझे बताओ आर बाई थ्री और टू आर फिर किस में है, सीरीज में, तो सीरीज में करके डायरेक्ट इनको जोड़ दो, ऐड कर दो दोनों को, क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो वही चीज़ की है यहाँ पे। वैसे क्या है कि थ्योरी, ये जो थ्योरी लिखी है ना, अब देखो मुंह जुबानी तो आपने आंसर निकाल दिया और ये आंसर आपका कंपटीशन एग्जाम में आपको पूरे नंबर दिला देगा, लेकिन 12वीं बोर्ड के एग्जाम में पूरे नंबर नहीं दिलाएगा। वहाँ एग्जामिनर थ्योरी मांगता ही मांगता है थोड़ी बहुत। वो कहता है कि ऐसे तो फिर क्वेश्चन बना ही नहीं, कुछ पता ही नहीं लगा, आपने डायरेक्ट कैलकुलेशन कर दी, कैलकुलेशन करके फिर क्या पता लगेगा कैसे निकाला आंसर, ये कौन सा फॉर्मूला लगाया आपने या क्या कुछ किया है इसमें, तो उसको नहीं पता लगेगा। थ्योरी लिखनी आपको पड़ेगी, अगर थ्योरी नहीं लिखनी की आदत डाल ली आपने तो आपके नंबर कटेंगे ही कटेंगे, ये सोच लो, ठीक है।
<clears throat> क्या कहा हुआ आपको, according to figure equivalent resistance of parallel combination, जो पैरेलल कॉम्बिनेशन है इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आर इक्विवेलेंट 1 लिख दिया मैंने आर बाई थ्री, और बिल्कुल इसी तरीके से equivalent resistance of series combination है जो दूसरा वो आर इक्विवेलेंट टू टू आर की इक्वल आ गया। Now both the equivalents are in again in connected in series combination, दोनों इक्विवेलेंट अब दोबारा से किसमें कनेक्टेड हैं, सीरीज में हैं ये वाले दोनों। <clears throat> ठीक है, तो अब देखो क्या है कि दोनों का फिर से अगर अपने इक्विवेलेंट निकाले तो R equivalent is equal to R equivalent 1 plus R equivalent 2, R by three plus two R आपका क्या आ जाएगा, R plus six R by three, मतलब सेवन आर बाई थ्री इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। मतलब कि आपका आंसर हो जाएगा इसमें ये बी। ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्या है, <clears throat> इसमें जो दिया हुआ है, थोड़ी सी आवाज़ स्लो कर रहा हूँ, गला थोड़ा सा हुआ पड़ा है मेरा। <clears throat> तो देखो क्या है क्वेश्चन नंबर 7, क्योंकि इसमें एक से लेके 6 क्वेश्चन हो गए थे, 7 रह गया था अकेला। क्या है कि write down the value of current flowing through a bulb of 40 watt 20 volt, यानी आपको क्या है 20 वोल्ट की जगह 220 वोल्ट आना था। यहाँ पे मैंने 20 वोल्ट पता नहीं आपकी बुक में सही दिया हुआ है या और, या मैंने गलत लिख दिया, इसको चेक कर लेते हैं एक बार आपकी बुक से। क्वेश्चन नंबर है ये 7, ठीक है, आपकी बुक का ये 220 दिया हुआ है, मैंने गलत लिख दिया इसको बच्चों, सॉरी इसके लिए। आप इसको 220 वोल्ट कर लेना भाई। <clears throat> एक बल्ब है उसकी पावर और वोल्टेज दी हुई है, आपको पूछा हुआ उसमें से करंट कितना फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो आप देखो भी आपको वोल्टेज पावर दी हुई है, करंट निकालना है, तो पी वी और आई में रिलेशन क्या होता है, तो पी की वैल्यू गिवन है, वी की वैल्यू गिवन है, आई निकालना तो P is equal to V I से, आई की वैल्यू क्या आ जाएगी पी अपॉन वी, तो P upon V forty upon two twenty four upon क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू या टू अपॉन इलेवन, या इसका आंसर आ जाएगा पॉइंट वन एट एम्पियर। समझ आया, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं था। अब नेक्स्ट है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। इसमें क्या है कि in the given figure the resistivity of same conductor are rho one and rho two ohm into metre, यानी कि एक आपको फिगर दी हुई है लेकिन फिगर बुक में भी नहीं दी हुई और तभी मैंने यहाँ पे भी नहीं बनाई और बनाने की ज़रूरत भी नहीं है, डायरेक्ट आंसर आ रहा है कि अपने को क्या है सेम कंडक्टर दिए हुए हैं, दो बिल्कुल सेम कंडक्टर है, मतलब मटेरियल सेम है और उनके रेजिस्टिविटी रो वन और रो टू दी हुई है, तो what is the ratio of rho one and rho two. अब जब मटेरियल ही सेम है तो रेजिस्टिविटी डिफरेंट कैसे हो सकती है, मुझे ये बताओ। रेजिस्टिविटी डिफरेंट नहीं होगी जब मटेरियल सेम है, क्योंकि रेजिस्टिविटी डिपेंड करती है नेचर ऑफ सब्सटेंस पर। तो क्या होगा, दोनों की रेजिस्टिविटी सेम होगी तो दोनों का रेशियो क्या आ जाएगा, वन रेशियो वन आ जाएगा। अब ऐसे क्वेश्चन पेपर में बहुत घुमाते हैं, वहाँ अपने को ऐसे लग रहा होता है कि इसका तो कोई, इसमें न्यूमेरिकल टर्म ही नहीं दी हुई, तो रेशियो निकालेंगे कैसे इसका। लेकिन है क्या ये, उसने बता दिया कि सेम है कंडक्टर, दोनों का मटेरियल सेम है, रो वन रो टू सेम है, वन रेशियो वन आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये इस टाइप का आंसर होता है।
अब नेक्स्ट है question number three, in the given figure there are two similar cells whose E M F are same and internal resistance are negligible. यानी दो सेल दिए हुए हैं, इनका इंटरनल रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल है, मतलब जीरो है। आप कह सकते हो क्या है, जब नेग्लिजिबल है, दिया ही नहीं है यहाँ पे, तो जीरो है। These cells are connected to, uh, connected in parallel. What is the value of current? Uh, यानी कि जो करंट की वैल्यू आई, ये क्या होगी जो इस रेजिस्टेंस में से जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे भी मुझे लगता है मैंने मिस कर दिया question. What is the value of current, जो ये क्वेश्चन है आपका, हम्म, ये वाला third, current flowing through the resistance R, ये भी आना था साथ में। मैंने कहा ना मैंने मिस कर दिया यहाँ पे कोई ना कोई गलती, या कट गया होगा नीचे से जब मैं इसको स्कैन किया होगा, नीचे लाइन लिखी तो होगी वो कट गई होगी। तो चलो कोई बात नहीं, इसको सही कर लेना आप कि जो ये रेजिस्टेंस आर है आपका, इसमें से करंट निकालना है जो आई इसमें से फ्लो हो रहा है। और दोनों सेल किस प्रकार से कनेक्टेड हैं, आपके पैरेलल में कनेक्टेड हैं। दूसरी चीज़ इनके इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो है। तो <clears throat> स्टार्ट करते हैं इसको। देखो आपको पता है internal resistance of cells is zero, तो E minus V, V E is equal to V minus I R से इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो रख दो तो ई वी के इक्वल आ जाएगा। मतलब जो क्या होगी इसके, अ, यहाँ पे अक्रॉस वोल्टेज आएगी वो क्या होगी, सी एम एफ की इक्वल आएगी। So value of potential uh, potential drop across the resistance या terminal voltage is same as E M F. E M F के सेम ही है टर्मिनल वोल्टेज, तो करंट फ्लो क्या होगा, I is equal to V upon R से। वी क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस होता है जो आपने रेजिस्टेंस आर लगा रखा है उसके अक्रॉस। तो I is equal to V upon R से वी की वैल्यू ई की इक्वल है तो ई अपॉन आर, बस आंसर। ठीक है, जब कोई और कोई वैल्यू ही नहीं दी तो आंसर इसी की फॉर्म में आपको क्वेश्चन में दिया क्या हुआ है, आपको एक आई गिवन है, एक ई गिवन है और एक आर गिवन है। तो आई की वैल्यू ई और आर की फॉर्म में निकाल दिया आपने, बस जो चीज़ गिवन होती है उसकी फॉर्म में वैल्यू निकालनी होती है तो वो निकाल दिया आपने। समझ आई? आपको लग तो रहा होगा कि अजीब से क्वेश्चन है, लेकिन आ, <clears throat> करते करते अभ्यास के जड़मती होत सुजान, यानी कि आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, practice makes a man perfect, तो वो आपको करनी पड़ेगी। नेक्स्ट देखो, explain the difference between terminal voltage and EMF of cell. ये आपने पढ़ी रखा है, इसमें आप जो मैंने थ्योरेटिकल पार्ट में करवाया था टर्मिनल वोल्टेज और ईएमएफ, उन दोनों की डेफिनेशन लिख सकते हो, या उसमें से डिफरेंस निकाल के जो मेन डिफरेंस है वो मैंने लिखा है यहाँ पे। Potential difference across the terminals of battery in open circuit. Open circuit में टर्मिनल, ओपन सर्किट में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसको ईएमएफ बोलते हैं। और बैटरी जब क्लोज सर्किट में होती है, मतलब बैटरी से आप करंट ले रहे हो जब सर्किट में, तो उस टाइम जो बैटरी के अक्रॉस, जो एंड्स के अक्रॉस क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस होता है, उसको अपने क्या बोल देते हैं, टर्मिनल वोल्टेज बोल देते हैं। और इस टर्मिनल वोल्टेज की वैल्यू जब आप बैटरी से करंट ले रहे हो ईएमएफ से कम होती है। समझ आई बात?
क्वेश्चन नंबर आता है सिक्स। <clears throat> तो सिक्स देखो इसमें क्या दिया हुआ है कि a resistance wire of eight R is bent in the form of a circle, what then what is it its equivalent resistance across the ends of a diameter. अब इसको समझो क्वेश्चन को, आपने क्या कर दिया, आपके पास एक वायर थी लंबी, उसको मोड़ के एक सर्किल बना दिया। तो ये कहता कि कोई भी इसका डायमीटर है उसके दोनों एंड्स के बिटवीन, मतलब मान लो ये मैंने डायमीटर ले लिया तो इन दोनों एंड्स के बिटवीन इसका क्या करो, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालो। अब आप दोनों एंड्स कोई भी ले सकते हो क्योंकि जो ये सर्किल होता है इसके सारे डायमीटर सेम होते हैं, तो कोई मर्जी ले लो, मैंने ये वाले दो लिए हैं, आप कोई मर्जी ले सकते हो, ये वाले दो ले सकते हो। तो अब आप देखो कि जब अपने इन दोनों के बिटवीन क्या करेंगे, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना चाहेंगे, तो अब ये दो एंड्स हैं, ठीक है, और आप देखो कि जो टोटल इसका जो आपकी वायर थी ये वाली, इसका था रेजिस्टेंस एट आर। तो अब ये जो डायमीटर है इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करता है, तो फोर आर ऊपर वाले पार्ट का हो गया और फोर आर नीचे वाले पार्ट का। अब ये वायर नहीं है ये वाली कोई, जो बीच में मैंने डॉट डॉट लगा रखे हैं, इससे ये पता लगता है कि जो आपका सर्कल है वो दो सेम पार्ट में डिवाइड कर रखा आपने, तो मतलब फोर आर ऊपर लगा हुआ और फोर आर नीचे। तो ये बिल्कुल वो कंडीशन होगी कि आपने क्या कर रखा है, एक रेजिस्टेंस ऐसे लगा रखा है और एक रेजिस्टेंस आपने ऐसे लगा रखा है, और दोनों एंड से ये वाला और ये वाला इनके बिटवीन क्या निकालना है आपको, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। तो मतलब ये दोनों, मेरे कहने का मतलब ये है कि ये दोनों किस में लगे हुए हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन में। और पैरेलल कॉम्बिनेशन में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आप कैसे निकालते हो, R one R two upon R one plus R two. तो ये आपके पास four R into four R upon में four R plus four R, तो टू आर इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा बच्चों। ठीक है, ये सारी थ्योरी लिखी हुई है, इसको पढ़ लेना आप, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो ये थे बच्चे आपके आज के क्वेश्चंस जो मैंने आपको करवाए हैं। और क्वेश्चन शायद इसमें एक आपकी बुक में क्या है कि ये अलग दे रखा है क्वेश्चन एट, हिंदी मीडियम वाली में सात ही क्वेश्चन है। ये can terminal voltage of cell be greater than E M F of a cell, यानी टर्मिनल वोल्टेज सेल के ई एम एफ से बड़ी हो सकती है, तो हो सकती है, मैंने आपको बताया भी था कैसे, <clears throat> जब मैंने आपको कहा था कि V is equal to E plus I R, ठीक है। तो ये फॉर्मूला कब लगता है, जब आपका सेल को क्या कर रहे हैं, अपने चार्ज कर रहे हैं। तो आप कह सकते हो कि in the charging of cell terminal voltage is greater than E M F, E M F से बड़ी होती है टर्मिनल वोल्टेज जब अपने सेल को चार्ज कर रहे होते हैं। तो ये बच्चे आपके आज के क्वेश्चन थे। नेक्स्ट जो वीडियो है वो आपको आज ही मिलेगी, इसके बाद जस्ट बाद उसमें मैंने एक नंबर क्वेश्चन इसका, एक के बाद पाँच छः सात आठ और ग्यारह, बारह नंबर क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूँ। तो इतने क्वेश्चन मैंने करवाए हैं, तो वो आप उस वीडियो में देखना। इससे नेक्स्ट पार्ट, आज INGLISH MEDIUM को दो पार्ट मिलेंगे। और हैप्पी न्यू ईयर आपको मैं बोलना भूल गया आपको, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day dear students.